Welcome guys, मैं विजय, आप देख रहे हैं Dhansinghpur study channel. Guys इस वीडियो में जो भारत के राष्ट्र चिन्ह प्रतीक हैं उनके संबंधित हम 25 क्वेश्चन लेके आए हैं। जो गाइज Army के जीडी हो या नर्सिंग असिस्टेंट हो या ट्रेडमैन में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं एक दो यहाँ से। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें, दोस्तों यहाँ शेयर भी कर दें। तो गाइज पहला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, वीडियो लास्ट तक देखें। तो पहला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्र ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो गाइज इसका ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा, थ्री रेशियो टू। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्र ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात। तो गाइज इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर दे रखा है लंबाई और चौड़ाई और यहाँ पर दे रखा है चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछा गया है। तो गाइज यहाँ पर ध्यान रखें, दूसरे का ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा, इसका टू रेशियो थ्री हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो गाइज, लंबाई की अगर बात की जाए तो थ्री रेशियो टू है, अगर चौड़ाई की बात की जाए, चौड़ाई लंबाई के अनुपात की, तो गाइज इसका टू रेशियो थ्री है। तो गाइज इसे आप बत्तीस और तेईस से ध्यान कर सकते, याद रख सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है जो भारत के राष्ट्र ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? तो गाइज यहाँ पर रंग पूछा गया तो इसका ऑप्शन तीसरे का जो है, तीसरे का ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गहरा नीला। क्वेश्चन नंबर चार है जो चार है, भारत के राष्ट्र ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां हैं? गाइज इजी क्वेश्चन है, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा चौबीस, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर गाइज पाँच है, स्वतंत्र भारत के राष्ट्र ध्वज का डिजाइन निम्नलिखित में से किसने किया था? गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पांचवें का ऑप्शन जो है डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः है, भारत का राष्ट्रीय गान है। तो गाइज हमें भारत का राष्ट्रीय गान इसमें बताना है क्या है, तो छठे का ऑप्शन जो है गाइज हो जाएगा ऑप्शन सी जनगण मन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत के राष्ट्रगान के रचयिता हैं। तो भारत के राष्ट्रगान के रचयिता जो हैं गाइज रविंद्रनाथ टैगोर हैं। गाइज इसको आप ध्यान रखें और राष्ट्रगीत से कंफ्यूज ना हो। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ है, राष्ट्रीय गान जनगण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया था? तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा 1911 में, जो कि कलकत्ता में गाया गया था। क्वेश्चन नंबर नौ गाइज है, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन को संपूर्ण रूप से गाने में कितना समय लगता है? तो गाइज इसे हमें बताना है, तो गाइज इसका समय हो जाएगा जो सही बावन सेकेंड लगता है।
तो गाइज क्वेश्चन नंबर जो है दस, भारत का राष्ट्रगीत क्या है? तो गाइज भारत का राष्ट्रगीत, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। भारत का राष्ट्रगीत है गाइज वंदे मातरम और राष्ट्रगान जनगण मन है गाइज। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत के राष्ट्र गीत के रचयिता कौन है? तो गाइज इसका ऑप्शन हो जाएगा सही बंकिम चंद्र चटर्जी। गाइज राष्ट्रगान की बात करें रचयिता तो रविंद्रनाथ टैगोर हैं और राष्ट्रगीत की तो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है गाइज, भारत के राष्ट्रगीत के गायन की अवधि है। तो गाइज भारत का जो राष्ट्रगान है उसमें पैंसठ जो है बावन सेकंड लगते हैं, मगर राष्ट्रगीत में जो है पैंसठ समय का पैंसठ सेकंड लगते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो इसका ऑप्शन जो बी सही हो जाएगा गाइज, उन्नीस सौ छियानवे में। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है गाइज या लिया गया? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा गाइज सी, आनंद मठ से लिया गया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रम की शुरुआत किससे होती है? जो गाइज आकाशवाणी या दूरदर्शन की शुरुआत होती है तो किस गान से गाइज इसकी शुरुआत होती है, तो ये हमें बताना है। तो गाइज पंद्रह का ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा गाइज, राष्ट्रगीत से होती है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सारनाथ में स्थित स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया है? तो गाइज इसका हमें बताना है किससे लिया गया है। तो गाइज इसका ऑप्शन जो है ए सही हो जाएगा, शीर्ष भाग। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? तो गाइज इसमें ऑप्शन जो है सिंह भी है, सांड भी है और घोड़ा भी है। तो इसका ऑप्शन जो है डी हो जाएगा गलत, जो कि ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तो इसका ऑप्शन हमें बताना कितने शेर दिखाई देते हैं। तो गाइज इसका ऑप्शन जो हो जाएगा थ्री हमें दिखाई देते हैं, तीन शेर। क्वेश्चन नंबर गाइज उन्नीस है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत का राज्य राज चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थित सिंह स्तंभ से लिया गया है। इस राज चिन्ह के मूल स्तंभ में कितने सिंह हैं? तो गाइज इसमें हमें बताना कितने सिंह हैं। तो गाइज इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है गाइज, भा, भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? तो इसका ऑप्शन गाइज हो जाएगा बी सही, शक संवत को। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग प्रथम मास होता है। तो इसका गाइज ऑप्शन जो हो जाएगा प्रथम मास इसमें पूछा गया है।
तो गाइज इसका ऑप्शन जो है यहाँ पर हो जाएगा चैत। चैत मास है जो शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग में प्रथम मास होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग में अंतिम मास होता है। तो इसका गाइज ऑप्शन हो जाएगा फागुन माह अंतिम होता है। भारत का राष्ट्र पशु है, तो गाइज इसका हो जाएगा ऑप्शन सी सही, राष्ट्र पशु बाघ है। उसके बाद क्वेश्चन है बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्र पशु था। चौबीसवां क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा सी गाय जो कि सिंह था। भारत का राष्ट्र पक्षी है, तो गाइज इसका ऑप्शन हो जाएगा ए सही, मोर। तो गाइज क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, मध्य प्रदेश के किस जिले में राष्ट्र पक्षी बहुतायत में मिलते हैं? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा गाइज ए सही, मुरैना में। तो गाइज इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस बेल आइकन को भी दबाएं। गाइज जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करेंगे आप तक पहुंच जाएगी। गाइज हमारे चैनल पर एजुकेशनल और टेक्निकल वीडियो मिल जाएंगे। गाइज जीके साइंस से संबंधित वीडियो उपलब्ध मिल जाएंगे आपको। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, बाय बाय।